हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है Ashish pandey, आप पढ़ रहे हैं द टॉपिक MASTER अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। ये है Activity series और आज हम बात करने वाले हैं एक्टिविटी नंबर 2.7 की डिटेल में। पहले हम देखेंगे कि ये एक्टिविटी हमसे क्या करवाना चाहती है, क्या इसकी ऑब्जर्वेशन है। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि आपके board exam में किस टाइप के क्वेश्चन इस एक्टिविटी से पूछे जाते हैं। देखने में बड़ी ही दो लाइन की एक्टिविटी है, लेकिन इसमें बहुत सारी बातें छिपी हुई हैं जो मैं आपको बताऊंगा और सिखाऊंगा। आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो लेक्चर को। आइए सबसे पहले हम देखते हैं इसमें क्या कहा गया है। इसमें कहा गया है take a small amount of copper oxide. आपको बहुत ही कम अमाउंट में कॉपर ऑक्साइड लेना है। किसमें लेना है? एक बीकर में लेना है और उसमें ऐड कर देना है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी HCl को, और आपको ऑब्जर्व करना है इसका कलर कि इसके कलर में कोई चेंज हुआ या क्या हो रहा है। ये सारी चीजें आप ऑब्जर्व करने वाले हैं आज की इस एक्टिविटी में। आइए देखते हैं, बढ़िया तरीके से चीजों को समझते हैं, क्योंकि ये एक्टिविटी जो है ना वो रिएक्शन पर बेस्ड ऑन है। एक छोटी सी रिएक्शन है जिस पर पूरी की पूरी रिएक्शन और पूरी की पूरी एक्टिविटी बेस्ड ऑन है। आइए देखते हैं, बढ़िया तरीके से चीजों को समझते हैं। सबसे पहले इसने कहा है कॉपर ऑक्साइड को ले लो। तो भैया कॉपर ऑक्साइड कहां से मिलेगी? तो कॉपर ऑक्साइड कॉपर मेटल है एक तरीके का, कॉपर एक तरीके का मेटल है। जब आप इसकी रिएक्शन करवा देंगे O2 के साथ, यानी O2 के साथ रिएक्शन कैसे करेगा, आपको बर्न करना पड़ेगा O2 की प्रेजेंस में कॉपर, कॉपर को। तो मिलेगा क्या आपको? मिल जाएगा कॉपर ऑक्साइड यानी CuO मिल जाएगा बेटा। इसी को हम बोलते हैं कॉपर ऑक्साइड। और इसी को इसने कहा था कि आपको क्या करना है, आपको कॉपर ऑक्साइड को लेना है और उसकी रिएक्शन HCl के साथ करवा देना है। तो कॉपर ऑक्साइड को आपको लेना है, इसकी रिएक्शन आपको HCl के साथ करा देना है। तो आपको क्या मिलेगा बेटा, आपको यहां पर मिल जाएगा CuCl2, CuCl2 और यहां पर H2O के मॉलिक्यूल्स अलग हो जाएंगे। और सीधा सा क्वेश्चन इसने पूछ लिया है कि कलर क्या होगा, तो कलर क्या हो रहा होगा, इसमें चेंजिंग जो कलर की हो रही होगी, क्या हो रही होगी चेंजिंग। तो अगर हम देखते हैं बेटा तो ये जनरली किस कलर का रहता है, ये जनरली ग्रे कलर का या ब्राउन कलर का देखने के लिए मिल जाएगा आपको। ये किस कलर का, कॉपर ऑक्साइड किस कलर की होती है बेटा, ब्राउन कलर की होती है या तो ग्रे कलर की होती है, आप मेंशन जरूर कर देंगे, ब्राउन कलर की होती है या तो, अ, किस कलर की होती है, ग्रे कलर की होती है। लेकिन जब यहां पर क्या आपका कॉपर क्लोराइड बना तो इसका कलर जो हमने देखा वो कलर किस कलर का हो चुका था, ब्लू कलर का। अब आप कहेंगे सर कैसे याद रहेगा बेटा, ये रिएक्शन है एक टाइप की जो आपके लैब में करवाई जाती है। हालांकि यहां पर लैब तो है नहीं, तो हम डायरेक्ट देख रहे हैं कि भैया इसका कलर पहले कैसे था, इसका कलर पहले या तो ब्राउन था या तो कैसा था, ब्राउन था, या तो ग्रे कह सकता हूँ, ग्रे ब्राउन लगभग, तो और हो कैसा गया बेटा, ये ब्लू कलर का हो गया। तो ये तो हमारी कलर की ऑब्जर्वेशन हो गई कि कलर इसका ब्लू हो गया। अब आपको यहाँ पर सीखना क्या है, आपको कुछ बातें मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि कौन-कौन सी बातें आपको यहाँ पर याद रखनी है इस रिएक्शन में। पहली बात तो ये है कि इसको मैं क्या बोलता हूं बताओ, इसको मैं बोलता हूं बेटा मेटल ऑक्साइड, मेटल ऑक्साइड बोलता हूं। अब यहां से आपके इंपॉर्टेंट बातें स्टार्ट हो जाती हैं। एक्टिविटी का तो काम खत्म हो गया कि यहां तक एक्टिविटी ने पूछा था, हमने बता दिया कलर, बट बेटा कुछ छुपी हुई चीजें जो एक्टिविटी में रहती हैं जिनका एक्सप्लेनेशन जनरली आपके टीचर्स नहीं करते हैं या आप क्लासरूम में नहीं सीख पाते हैं, वही चीजें हम आपको यहाँ पर सिखाते हैं। अब मैंने क्या कहा कि CuO यानी कॉपर ऑक्साइड होती क्या है, एक तरीके की मेटेलिक ऑक्साइड होती है, यानी मेटल ऑक्साइड है, मेटल से मिलकर बनी हुई। आपको पता है कि कॉपर एक तरीके का मेटल है, तो ये मेटल ऑक्साइड हो गई। और मैंने बेटा आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन किया था और पढ़ाया था कि जो मेटल ऑक्साइड होती हैं उनका नेचर कैसा होता है बता दो। मेटल ऑक्साइड का जो आपका नेचर होता है वो कैसा होता है मुझे बता दो। तो मेटल ऑक्साइड का बेटा नेचर होता है बेसिक मीडियम वाला, यानी कि इनका नेचर कैसा है, इनका नेचर बेस वाला हो जाता है। कैसा? बेस वाला नेचर हो जा रहा है। तो एक्चुअल में ये जो रिएक्शन आप करवा रहे हैं ये किस टाइप की रिएक्शन हो जाती है, अगर क्वेश्चन ये पूछ ले कि ये किस टाइप की रिएक्शन हो जाती है, आपको टाइप बता देना है कि बताओ ये किस टाइप की रिएक्शन है। ये रिएक्शन नंबर सेकंड है बेटा, ये सेकंड। फर्स्ट नंबर में तो मैंने बताया कि कैसे आपको कॉपर ऑक्साइड मिला, तो आपको यहां पर मेंशन करना पड़ेगा कि सर ये जो रिएक्शन है ये न्यूट्रलाइजेशन वाली रिएक्शन हो जाएगी। बताओ किस टाइप की रिएक्शन है, ये आपकी जो रिएक्शन है ये आपकी न्यूट्रलाइजेशन, ये न्यूट्रलाइजेशन वाली रिएक्शन है, रिएक्शन है। अब आपने कैसे सीखा कि न्यूट्रलाइजेशन की रिएक्शन है? आपको पता है बेटा, आपको क्या पता है कि जब एसिड, जब Acid Base के साथ रिएक्ट होता है तो क्या बनाता है बेटा, salt plus water, salt plus water form होता है, और इसी रिएक्शन को मैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहता हूं। तो बोलो ये रिएक्शन किस टाइप की हो गई, ये रिएक्शन आपकी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गई। I hope ये चीज आपको समझ में आ गई हो, आ, आ गई होगी, अच्छी तरीके से बातें आपको एक्सप्लेन हो गई होंगी। बताओ कैसे पता चला कि आपको बस एक चीज याद रखनी है जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस पूरे टॉपिक में, कि जो मेटेलिक ऑक्साइड होती हैं वो बेसिक नेचर की होती हैं, यानी कि आप यहां पर इनडायरेक्टली बेस की रिएक्शन करवा रहे हैं एसिड के साथ बेटा, तो ये जो बना होगा ये सॉल्ट बना होगा। कॉपर क्लोराइड एक तरीके का क्या हो जाएगा, सॉल्ट हो जाएगा, वाटर के मॉलिक्यूल्स अलग हो गए और ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगी। बताओ क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो हाँ, ये जो रिएक्शन थी बहुत ही छोटी सी थी और आपने इन चीजों को सीख भी लिया होगा, यहां पर आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब एक बेसिक बातें हो जाती हैं आपके किसमें, Reactivity series की, किसको कैसे याद रखना है, इसकी ट्रिक मैंने बहुत ही शानदार सी बनाई है, बहुत ही प्यारी सी ट्रिक बनाई है। आप जाकर देखेंगे, अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो एक प्लेलिस्ट में आपको एक सीरीज मिलेगी, बोर्ड स्पेशल सीरीज, उसमें आप देखेंगे Reactivity series को कैसे याद करना, उसकी ट्रिक, ठीक है। तो अब यहां पर आपने एक चीज पढ़ा होगा कि कुछ आपके ऐसे, ये सभी मेटल्स के हैं, मेटल्स हैं, कुछ आपके ऐसे मेटल हैं जो ज्यादा रिएक्टिविटी को दिखाते हैं, यानी ये मोर रिएक्टिविटी को दिखाएंगे। कुछ ऐसे हैं जो लेस रिएक्टिविटी को दिखाते हैं और बीच वाले ऐसे हैं जो मीडियम रिएक्टिविटी को दिखाते हैं। जितने भी आपके मोर रिएक्टिव हैं, जितने भी आपके मीडियम रिएक्टिव हैं, ये लगभग ऐसे होते हैं जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। और मेटल ऑक्साइड नेचर में कैसे होते हैं? बेस होते हैं। कैसे होते हैं? बेस होते हैं। जबकि आपके लेस रिएक्टिव हो गए, जैसे आपका सिल्वर हो गया, जैसे आपका गोल्ड हो गया, प्लेटिनम हो गया, ये ऑक्साइड के साथ डायरेक्ट रिएक्शन नहीं करते हैं। तो अब ऐसे मेटल्स जो ज्यादा रिएक्टिव हों वो तुरंत ऑक्सीजन के साथ क्या कर लेते हैं? रिएक्शन कर लेते हैं। इसीलिए जैसे पोटेशियम हो गया, जैसे आपका सोडियम हो गया, इनको हम ऐसी जगहों में रखते हैं जहां पर डायरेक्ट ऑक्सीजन ना आ पा रही हो, यानी ऐसी बॉटल्स में रखते हैं जहां पर डायरेक्ट ऑक्सीजन का टच ना हो। नहीं तो बेटा क्या होगा, ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा लेंगे और अपने आप को रिएक्ट करा के क्या बना देंगे, मेटल ऑक्साइड बना देंगे, जो एक तरीके का क्या होता है, बेस होता है। ये एक छोटी सी इंपॉर्टेंट सी बात थी इस एक्टिविटी की, मैंने आपको क्लियर कर दिया। तो आप ये मत सोचा करिए कि भैया एक्टिविटी में दो लाइनें हैं तो केवल दो ही लाइनें पढ़नी है। बेटा बहुत सारी बातें होती हैं एक्टिविटी में। ncert खुद में अपने आप में ऐसी बुक है कि उसको जितना एक्सप्लेन करो उतना ही कम है। जो जितना बेहतर, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं, मैं सबसे बेहतर एक्सप्लेन कर रहा हूं आपके लिए, लेकिन बेटा यही है ना कि ncert ऐसी है कि आप जितना उसको एक्सप्लेन करना चाहें कर सकते हैं, और जितना मैं आपके लिए कर रहा हूं वो सफिशियंट है फॉर बोर्ड, board exam. क्या ये बातें समझ में आ गई? ठीक है। अच्छा, कुछ रिएक्शन मैंने लिख दी हैं जो, अ, किसकी किसकी रिएक्शंस हो जाती हैं। यहाँ पर सामने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है भैया, सभी रिएक्शंस इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे इन रिएक्शंस को याद रखेंगे। यानी कि जब आपके मेटल ऑक्साइड, मेटल क्लोराइड और आपके, अ, एसिड से रिएक्ट करते हैं ऑक्साइड के साथ, तो क्या बनता है, कैसे फॉर्म होती है। वैसे मैंने इनको डिटेल में पहले पढ़ा दिया था, ये इस रिएक्टिविटी का तो पार्ट नहीं है, लेकिन मैंने कुछ रिएक्शंस मुझे लगा कि हाँ ये एक्टिविटी में पूछी जा सकती हैं या ऐसी रिएक्शंस कहीं पूछ ना ली जाए, तो मैंने इन रिएक्शंस को भी डाल दिया है। और यहाँ पर मैंने नोट लिख दी है कि जो मेटल ऑक्साइड होती हैं उनका नेचर कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है, इसीलिए ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस को करवाती हैं। यहाँ पर सभी रिएक्शंस कौन सी रिएक्शन के एग्जाम्पल हो जाएंगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस के एग्जाम्पल हो जाएंगे, और सभी बेसिक रिएक्शन है। मुझे नहीं लगता कि इनको एक्सप्लेन करना चाहिए। बाय the way आपको प्रॉब्लम होती है किसी भी रिएक्शन में तो आपको कमेंट करना है, मैं आपको एक्सप्लेनेशन उसका दे दूंगा। I hope ये कंप्लीट एक्टिविटी आपको समझ में आई होगी। बहुत ही छोटी सी एक्टिविटी थी लेकिन बहुत बड़ी बड़ी बातें थी। I hope आपने बढ़िया तरीके से समझा होगा, एंजॉय किया होगा।
मिलता हूँ जल्दी एक नई एक्टिविटी के साथ। टाटा, बाय बाय।